Hello hi everyone, stock tip 1 में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Bank of Baroda शेयर्स के बारे में। बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, जिनके लिए भी ये चैनल नया है या फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे तो प्लीज जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए फॉर my latest update. बात करें Bank of Baroda के साइड तो देख सकते हैं 265.55 पे एक ट्रेंड मेंटेन की हुई है, मतलब अभी के टाइम में सीपीएम मेंटेन की हुई है। एंड यहाँ पे आज के दिन देख सकते हैं यहाँ से एक मेजर डाउनफॉल देखने को मिला, तो लगभग लगभग यहाँ पे ये 1.70 तक का डाउनफॉल देखने को मिल गई थी। बट सिनेरियो फिर धीरे धीरे चेंज हुई, यहाँ पे एक अच्छा जंप भी देखने को मिला, फिर उसके बाद रिकवरी बनाई। बट क्या ये रिकवरी ये ट्रेंड चेंज कर सकती है? तो ऐसा अगर क्वेश्चन कर, है आप लोग के माइंड में तो आप लोगों को क्लियर करवा देना चाहता हूँ कि अभी थोड़ा ट्रेंड चेंज करना मुश्किल हो सकता है। देखो ट्रेंड चेंज करना मुश्किल क्यों हो सकता है? देखो सबसे पहले डिलीवरी ऐसी नहीं है कि खराब आते हुए दिख रही है, ठीक ठाक डिलीवरी है, 42.25 की डिलीवरी है, तो मतलब ऑलमोस्ट अगर ठीक ठाक से बोले तो थोड़ी सी अच्छी, मतलब हाँ एवरेज बोले तो अच्छा मेंटेन करते हुए दिख रही है Bank of Baroda. But Bank of Baroda में बस चीज़ें यहीं पे नहीं खत्म होती। अगर आप फाइव डेज का चार्ट पैटर्न देखो तो फाइव डेज में यहाँ पे डाउनफॉल ही देखने को मिला है, ऐसा नहीं है डाउनफॉल नहीं देखने को मिला है। 275 पे शेयर थी, आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा डाउन आ गई है। अगर हम लोग सबसे हाई पॉइंट पे ले रहे हैं तब 3.16 की डाउन आते हुए दिखी है। वन मंथ से अगर हम लोग इस चीज़ को ध्यान दें तो देख सकते हैं यहाँ पे ट्रेंड 280 तक मेंटेन की थी, फिर उसके बाद अच्छा खासा मतलब डाउन ट्रेंड को मेंटेन की, फिर जंप लेते हुए दिखे एंड फिर से एक डाउनफॉल का तैयारी स्टार्ट है। तो इस सिचुएशन में इस, इस सिचुएशन में हमें कौन सा मूव लेना एक बेस्ट ऑप्शन रहता है? तो इस सिचुएशन में मेरे नज़र में एक मूव जो सबसे बेस्ट रह सकता है वो सबसे पहले आप चार्ट पैटर्न को देखो। आपको यहाँ पे मैं क्लियर करवाता हूँ कि देख सकते हैं मार्केट में कैसा फ्लो देखने को मिला है। तो जस्ट वेट, मैं इसको 15 मिनट का कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे अगर हम लोग मार्केट के फ्लो के अकॉर्डिंग बात करें, कंट्रोल जेड या तो मार्केट के फ्लो के अकॉर्डिंग बात करें तो हम लोग ने बहुत सारी सपोर्ट रेसिस्टेंस टारगेट फॉर 300 ये बहुत सारी चीज़ें कर ली। ठीक, अगर ये ब्रेक होते हुए दिखता तभी 300 का टारगेट था। अभी सुन लो अब सीन, सीन क्या है, अब डिफरेंसेस क्या हो रही है यहाँ पे। तो यहाँ पे दो तीन चीज़ के दो तीन लेवल को और ध्यान रखना है हमें। ठीक, ट्रेंड ट्रेड बार बार यहाँ पे हम लोग ध्यान दें तो एक तो आपका ये एरिया आपका रेसिस्टेंस बन सकता है। ठीक, एक छोटा मोटा रेसिस्टेंस आपको इस एरिया में देखने को मिलेगा। ठीक, 260 से लेके मानो कि आपका 255 तक का, ठीक, 255 नहीं उतना ही है, बट 260, 260 से लेके 255 तक का अप्रॉक्स लेके चलते हैं कि आपका वो रेसिस्टेंस एरिया बनते हुए दिखेगा। एक्चुअली तीन ही पॉइंट है, मतलब दो ही तीन पॉइंट है, तो 266 से लेके 258, 257 तक आप मान सकते हो। तो ये दो, ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस एरिया है। मतलब स्ट्रॉन्ग कहने का मतलब क्या है कि इससे ज़्यादातर चांसेस रहेगा 60 टू 65% चांसेस रहेगा कि इसको ब्रेक करते हुए नहीं दिखेगी। 60 टू 70% बोल सकते हैं इसको ब्रेक करते हुए दिखेगी नहीं। इतना ईजी नहीं है कि इसको ईजिली ब्रेक कर दें, बट ये जो डाउन ट्रेंड क्रिएट करते हुए दिखेगी इस पॉइंट पे, ठीक, अगर इस पॉइंट तक ये डाउन ट्रेंड क्रिएट करते हुए दिखती है तो आराम से आपका डिलीवरी लेवल्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे रहेगी। एंड बार बार अगर हम लोग ध्यान दें तो यहाँ पे टच होते ही रिवर्स देखने को मिला है, ठीक, टच होते ही रिवर्स देखने को मिला है। तो हो सकता है कि ये बहुत अच्छा पॉइंट रहे हमारे लिए कि जहाँ पे बाई करके, मतलब आराम से समझो कि 240, 240 नहीं सॉरी 245 के एरिया पे अगर हम लोग बाइंग उठा लेते इस पे, ठीक, गलती से भी बाइंग उठ जाता है इस एरिया पे, तो आपके हाथ में ये 240 से लेके आपके हाथ में यहाँ तक का एरिया आपके, मतलब आप आराम से प्रॉफिट गेन कर सकते हो ये सारे एरिया में। ये आपका रेसिस्टेंस एरिया है वो अलग बात है, बट ये एरिया एक बहुत बड़ा गेम कर सकता है आप लोग के लिए, ठीक। तो आपका फिर उसके बाद टारगेट डायरेक्टली 270 करेगा। तो अभी डाउन ट्रेंड मेंटेन कर रही है तो अच्छी बात है, इसी तरीके से डाउन ट्रेंड मेंटेन करे और, और डाउन आए तो हमारा प्रॉफिट बनते हुए दिखेगा। एंड जो लोग पैनिक हो रहे हैं कि सर हम लोग क्या सपोर्ट रखें, देखो मैं आप लोगों को क्लियर बता देना चाहता हूं कि जस्ट हम लोग आ जाते हैं थोड़ा सा और क्लोज यहाँ पे। तो अगर आप लोग प्लान कर रहे हो कि यहाँ पे मतलब जो लोग पहले से बाई किए हुए निकलने का निकलने का प्लान कर रहे हो, तो मैं आप लोग बता देता हूँ ये यही एक सबसे पहला सपोर्ट था जहाँ पे आप आउट हो सकते थे। अभी अगर आप लोग के से नहीं हो पा रहा है, आउट होना नहीं हो पा रहा है, तो एक लास्ट यही एरिया है जहाँ पे सपोर्ट मेंटेन कर सकती है, ठीक, लास्ट यही एरिया, और फिर एरिया नहीं है, फिर उसके बाद डायरेक्टली डाउन ट्रेंड है, ठीक। तो इसलिए आपको इस एरिया पे ध्यान रखना पड़ेगा, यही एक सपोर्ट है। अगर ब्रेक होती है तो थोड़ा भी परसेंटेज है तो उसको गेन कर लो। बार बार मैं बोलता हूँ फिफ्टी फिफ्टी का ट्रेड करो, हमेशा अच्छा रहेगा। यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो ये अच्छी मतलब ये टारगेट सब था तो ये हिट करते हुए दिखी, ऐसा नहीं ये हिट नहीं करते हुए दिखी, अच्छी अच्छे पोजीशन पे हिट करते हुए दिखी। एंड ये बार बार ये एरिया 282 लेके 275 के एरिया पे आके रिवर्सल देती है। लास्ट टाइम भी आप देख लो यहाँ पे भी तीन बार ऐसे ही होते हुए दिखा था। एक बार हो गया कि जंप हो गया, एक बार, एक दो बार हो जाता है कभी कभी, बट यहाँ पे ये एरिया एक अच्छी रेजिस्टेंस है। एंड वहाँ पे डिलीवरी भी कम होते हुए दिखी, तो जब जब भी डिलीवरी कम हो, होने लगे तो वहाँ से निकलना एक बेस्ट ऑप्शन होता है। देन वहाँ पे रुक के रेसिस्ट करते रहो, रेसिस्ट करते रहो अपने आप को। अभी के लिए तो इतना ही गाइस, बट चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक कर लो for my latest update. Video पसंद आए तो लाइक करके जरूर जाना। एंड पता है ना क्या करना, अगर इन्वेस्ट कर रहे हो तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर बात कर लो एंड खुद से भी एनालाइज कर लो। Thank you, have a nice day.